Hello everyone, welcome to M S study JH. आज मैं क्लास आठवीं का विज्ञान का चैप्टर दस, फसल उत्पादन एवं प्रबंध के दसवें भाग में आज आप लोगों को बताने वाले हैं फसलों का भंडारण। तो चलिए दोस्तों अब शुरू करते हैं।
फसल उत्पादन एवं प्रबंध के दसवें भाग में आज समझेंगे फसलों के भंडारण। तो चलिए दोस्तों अब शुरू करते हैं। तो लिखा हुआ है फसलों के भंडारण। कटाई के बाद अनाज का भंडारण एक महत्वपूर्ण कार्य है। कटाई के बाद अनाजों को भविष्य में उपयोग करने के लिए सुरक्षित रखने की विधि को भंडारण कहा जाता है। मतलब कटाई के बाद अनाजों को अगले समय में उपयोग करने के लिए सुरक्षित रखने की विधि को भंडारण कहा जाता है। क्या आपने अनाजों को धूप में सूखते देखा है? ऐसा क्यों किया जाता है? ताजे कटाई वाले फसल के अनाज में 16 से 18 प्रतिशत तक नमी रहती है। मतलब जब फसल काटते हैं तो काटने के बाद उस फसल से अनाज जो प्राप्त होता है उस अनाज में 16 से 18 प्रतिशत तक नमी रहती है। अनाज के भंडारण के लिए नमी की मात्रा 14 प्रतिशत से कम होनी चाहिए। अतः भंडारण से पहले अनाजों को धूप में सुखाया जाता है, जिसे नमी में कमी आ जाती है। अगर अनाजों में ज़्यादा नमी रह जाती है तो भंडारण के दौरान कीट, चूहों एवं सूक्ष्मजीवों द्वारा इसके नष्ट होने की संभावना बढ़ जाती है। क्या आपने देखा है कि बीजों को बड़े पैमाने में भंडारण कहाँ करते हैं? बीजों के बड़े पैमाने में भंडारण साइलो और भंडारण गृहों में किया जाता है, जो इस प्रकार देख सकते हैं चित्र में, ये साइलो है और ये भंडार गृह है। तो ये सभी में अनाजों का भंडारण किया जाता है। आगे समझेंगे जंतुओं से प्राप्त होने वाले भोजन। क्रियाकलाप चार, आप जानते हैं कि कृषि के अतिरिक्त जंतुओं से भी हमें भोजन प्राप्त होता है। नीचे दिए गए क्रियाकलाप द्वारा जंतुओं द्वारा प्राप्त होने वाले भोजन की सूची तैयार कीजिए, जो नीचे सारणी दिया हुआ है, खाद्य पदार्थ और स्रोत। तो खाद्य पदार्थ जैसे दूध, तो दूध किस जंतु से प्राप्त होता है? तो गाय, भैंस, ऊँटनी, ये सभी से प्राप्त होता है। इस सारणी में आपने जंतुओं से प्राप्त होने वाले अनेक प्रकार के खाद्य पदार्थों सूची बना ली है। क्या आप जानते हैं कि समुद्र तट पर रहने वाले लोगों का मुख्य भोजन मछली होता है? मतलब समुद्र के किनारे रहने वाले लोगों का मुख्य भोजन क्या होता है? मछली होता है। जब पालतू पशुओं को उचित भोजन, आवास एवं देखभाल प्रदान करने के लिए बड़े पैमाने पर पाला जाता है, उसे पशुपालन कहते हैं। मतलब पालतू पशु को उचित भोजन और आवास मतलब घर और देखभाल प्रदान करने के लिए एक बड़े पैमाने पर जंतुओं को या पशुओं को पाला जाता है, उसे पशुपालन कहते हैं।
मछली स्वास्थ्य के लिए अच्छा आहार है। मछली से कॉड लिवर तेल मिलता है। मछली से कॉड लिवर तेल मिलता है, जिसमें विटामिन डी अधिक मात्रा में पाया जाता है। तो ठीक है दोस्तों, बस इतना ही। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें और अपने दोस्तों के पास शेयर करें। धन्यवाद।